आइए श्रोताओं, आज मैं आपको सुनाती हूँ निर्जला एकादशी व्रत की कथा। विधि। Jeth Sudi Ekadashi को निर्जला एकादशी होती है। Ekadashi के दिन सबको निर्जला एकादशी का व्रत करना चाहिए। जल भी नहीं पीना चाहिए। यदि बिना खाए नहीं रहा जाए तो फल लेकर व्रत करें। Ekadashi के दिन सब मटके में जल भरकर उसे ढक्कन से ढक दें और ढक्कन में चीनी, दक्षिणा, फल आदि रख दें। जिस ब्राह्मण को मटका दे उसी ब्राह्मण को Ekadashi के दिन शरबत दे। मेहंदी लगाकर, नथ पहनकर, ओढ़नी ओढ़कर सबको Ekadashi के दिन बायना निकालना चाहिए। एक मिट्टी के मटके में जल भरकर ढक्कन में चीनी और रुपया रखें। बयाने के साथ आम रखकर और कवे पर रोली से सतिया बनाकर ढक्कन से ढक दें। फिर हाथ फेर कर सासू जी के पैर छूकर उन्हें ये मटका दे दें। निर्जला एकादशी व्रत की कथा। एक समय की बात है, भीमसेन ने व्यास जी से कहा, भगवान, युधिष्ठिर, अर्जुन, नकुल, सहदेव, कुंती और द्रौपदी सभी Ekadashi के दिन उपवास करते हैं तथा मुझसे भी ये कार्य करने को कहते हैं। मैं कहता हूँ कि भूख बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैंने दान देकर तथा वासुदेव भगवान की अर्चना करके उन्हें प्रसन्न कर लूँगा। बिना व्रत किए जिस तरह से हो सके मुझे Ekadashi का व्रत का फल बताइए। मैं बिना काया क्लेश के ही फल चाहता हूँ। इस पर वेद व्यास बोले, भीमसेन, यदि तुम्हें स्वर्गलोक प्रिय है और नरक से सुरक्षित रहना चाहते हो तो तुम्हें दो Ekadashi का व्रत करना होगा। भीमसेन बोले, हे देव, एक समय के भोजन करने से तो मेरा काम ना चल सकेगा। मेरे उदर में वृक्ष नाम की अग्नि निरंतर जलती रहती है। पर्याप्त भोजन करने पर भी मेरी भूख शांत नहीं होती। हे ऋषिवर, आप कृपया करके मुझे ऐसा व्रत बताइए जिसके करने मात्र से मेरा कल्याण हो। व्यास जी बोले, हे भद्र, ज्येष्ठ की Ekadashi को निर्जल व्रत कीजिए। स्नान आचमन में जल ग्रहण कर सकते हैं, अन्न बिल्कुल ग्रहण नहीं कीजिए। अन्न आहार लेने से व्रत खंडित हो जाता है। तुम भी जीवन में इस व्रत का पालन करो। इससे तुम्हारे पूर्वकृत एकादशियों के अन्न खाने का पाप नष्ट हो जाएगा। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण करना चाहिए और गोदान करनी चाहिए। व्यास जी के अनुसार भीमसेन ने बड़े साहस के साथ निर्जला का यह व्रत किया, जिसके परिणाम स्वरूप प्रात होते होते संज्ञाहीन हो गए। तब पांडवों ने गंगा जल, तुलसी, चरणामृत प्रसाद देकर उनकी मूर्छा दूर की। तभी से भीमसेन पाप मुक्त हो गए।